Hello friends, स्वागाताब सभी का मारी YouTube चाहिए Goal to Success में आज की वीडियो में हम लोग प्रिवियस एयर के कुशन को डिस्कस करेंगे जो कम्प्यूटर्स के होंगे यानि Computer Awareness के जितने भी कुशन NTA Net के प्रिवियस एक्जाम से पूछे जा चुके हैं उसके बारे में हम लोग क्या करेंगे डिस्कस करेंगे यह इस सीरीज की पहली आपकी वीडियो है और इससे क्या होगा कि आपको प्रिपेशन थोड़ी सी बहुत अच्छी हो जाएगी आपको पता चल जाएगा कहां पर कमी है इंपॉर्टन है क्यों कम्प्यूटर का सक्षन आपको हर एक्जाम में आता है ठीक है तो यह आपका हर एक्जाम के लिए इंपॉर्टन है जो भी जिसकी एक्जाम की तयारी कर रहा है उसके सक्षन में का कम्प्यूटर पूछा जा रहा है तो वो यह वीडियो को देख सकता सच चलिए सचाट करते हैं कि उंधिक utmost में से कौन सी दश्मल संख्या Ji थे 25 का 12 सामनाथरथी ये मतलब बाइनरी है इसकन बोल रहा है डीसिमल नंबर है दो शंबल संख्या को बोलते हैं डीसिमल नंबर 12 सामना और अर्यों दीक watch 25 पैंश क redeem इसको आप ने बताया था एक दूसरा था सिंपली जो मैं अभी बताऊंगा तो अगर आपको ना पता हो तो प्लीज डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा या फिर जो है आपका प्रेलिश पर चली जाएगा वहां पर कंप्यूटर का अलग से प्लेलिश बनी उस पर आप दear के 25 है याद रखेे 25 ठीक है और सबका आपको क्या करना है जासे मैं बता रहा आपको एक सीरीज लिख देनी आए एसेい वन जुगना दुगना है डा चार-ाथ-श् harmsu गरे मतलम झना है हमारा 25 इनी में से आ जाएगा ठीक है तो 32 को छोड़ दीजेगा 16 को ऐसे लिख दीजेगा यह आगी भी एक्स्टेंड होती है इसी लिजेगा 14 आ जाएगा फिर 128 आ जाएगा ठीक है उससे मतलब नहीं हमें इसको देखना है ठीक है 25 लाना है में देखे 16 के उपर 1 लिख देते है 16 में अगर हम लोग 8 जोड़ते आ जाएगा 24 इसके इंदर भी 1 ठीक है 24 आएगा एक हमें लाना है ठीक है तो एक यहाँ पर यहाँ पर 1 लिख दिया बाकी सबको आप क्या कर दे 0 कर दे तो हम लोग अंसर क्या हो जाएगा आपका 1 1 0 0 1 क्या आ गया 1 1 0 0 1 देखे क्यासे 1 1 0 0 1 और यह आपका B राइट अंसर है ठीक है आ गया होगा होप आपको समझ में आ गया होगा फिर से देख लिजे एक बार 25 हमें लाना है 1 2 4 8 16 ठीक है 25 क्यासे आएगा 16 16 में 8 जोड़े 24 24 में एक जोड़े 25 तो जो जो हम लोग एड कर रहे हैं उसके उपर हम लोग लिख देते हैं हमने चार को नहीं आयर क्या से लिए जीरो दो का नहीं कि उसके आगे जीरो तो क्या यह बनके आपका प्राइट है चलिए एक दूसर एक्जामपल ले लिजे 35 का ठीक, अगर 35 का हमें स्पर्टफ़ में बदलना है ऐसे लिखा रहता है ठीकmiyor हमें अगर binding में बदलना है तो कैसे बदलेंगे 35 है देखे कैसे लिखेंगे 1 2 4 8 16 32 ठीक 35 हमें लाना यानि 32 में 1 उपर 32 में हमें 3 आड़ करना है तो 32 में 3 आड़ करना है तो 32 में 3 आड़ करना है तो 32 में 3 आड़ करना है तो 35 हो जाएगा अग 3 मिलेगा कहां से इससे मिल जाए तो क्या बन जाएगा 1000011 ठीक है समझ में आ गया तो यह आपका हो गया 35 ठीक 35 का आपने बाइंडी डिख दिया है ठीक जो जो वीडियो देख रहा है जो जो आपको यह समझ में आ गया हो तो आप दो चीज का निकाल के दिखाईएगा कमेंट कर दीजेगा 42 को आपको बाइंडरी में कनवर्ड करना है जैसे मैंने 25 दिया वैसे यह आपका होंवाग है आप लोग कमेंट सेक्शन में क्या करिएगा वह अपका अंसर दे दिजेगा तीनों कोशन के मैं आपको जो है कमेंट करके बता दूँगा यह सही है कि नहीं है और नेक्ट वीडियो में जो उसका देख लिजे कौन से आउट्पूट दिवाइस है कि इस स्पीकर आपके आउट्पूट है मॉनिटर आपके आउट्पूट है प्रिंटर आपके आउट्पूट है ठीक है आपको सबको मालू है प्रिंटर आउट्पूट है मॉनिटर है स्पीकर है कीबोर्ड आपकी से की कीबोरड कि आपके आंपट डिवाइस नहीं है तो इसका राइट अंसर हो जायगा बी सॉरी सी यानि निम्लिख्यत मेंसे कीबोर्ट आपकी निर्गम यक्ती यानि या आउटपुट डिवाइस नही offers नहीं है चलिए मूख यानि MOOC का पूल रूप क्या है मैंने एक फुल फॉर्म की वीडियो बना दी थी और जितने भी रेस्ट में जितने भी फुल फॉर्म आईए कि आपको करना क्या है आप लोग वाली वीडियो देख लिए प्लेलिस से जिसमें मैंने फुल फॉर्म बताया उसक कि तो जहां जहां कि भी आपको मिले वहां वहां कि फुल फॉर्म लिख लिए समझ में नहीं आएगा एक्जाम की टाइम कि कहां से पूछा गया है इंवार्मन का आ गया कंप्यूटर का आगया फॉर्म आता हम लोग रिलेट कर लेते कंप्यूटर ही का होगा है ना उसी से सिर्ट होगा लेकिन मैंने इनवार्मन में वही सारे से फॉर्म बता हैं कई सारा आपका जार जर्नल अवेरनेस के जैसे कल मैंने स्ट्राइड का बताया था जो मैंने एक वीडियो डाली थी ठीक है तो इस चैप के आपका फॉर्म पूछे जाते एक लोग आप एक जिगह अ ओनलाइन कोर्स मैसिव ओपन ओनलाइन कोर्स यह चौथे का सी आपका राइट अंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्या है देखिए 35 मैंने 35 का अच्छा बताई दिया आपको तो क्या निकला था आपको मालूमी है फिर से देख लेते हैं आपको याद हो जाएगा फर यह क्या बोल दिया एक में ऐसे बाकी जिसका यूज नहीं हूँ आउसको 00 कर देते हैं अंसर क्या हो जाएगा यह जल्दी आ भी जाएगा इसके आपका और टाइम भी आपका बच जाएगा तो पांचवे का ए आपका राइट अंसर हो जाएगा चले नेक्स्ट कोश्चन है आपका जी आएफ, जे पीजी, बीएंप, पीएंपी का प्रियोग फाइल्स के विस्तार यानि एक्सेंशन बोला जाता है के रूप में किया जाता है जो भंडारन करती है जो श्टोर करती है या ऐसे समस्क्राइब लोग देखें आप लोग अगए ध्यान दिया हो थोड़ा सा जी आएफ का आपने यूज किया होगा वाटसव करने के लिए है न जी आएफ फार्म रोसेंट करते हैं ठीक है तो यह सब किसका है यह सब आपको मालूम है इमेज़ देटा होता है आप पकड़ कैसे सकते हैं देखिए जेपीज और जी आईएफ बीएंपी का आपने नाम जी ना हो तो BMP और PNP भी याद रखिए ये भी extension किसका है file extension है image data का ठीक है चलिए next question हो जाएगा आपका 7 देखिए इससे आपको बता देते हैं तीनचा question इसी से बन जाएंगे देखिए a to f तक के प्रतीकों को निम्लिके तुमें से किसमें प्रियोग किया जाता है ठीक है तो इसका right answer मैं आपको पहले बता देता हूँ शर्ट दशम्र ने hexadecimal बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं hexa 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 decimal ठीक है hexadecimal है उसमें हम लोग a to f का यूज़ करते हैं इन सब का भी यूज़ करते हैं लेकिन सब का hexa decimal में यूज़ होता है मैं बता जाता हूँ a और f वगारा है क्या ठीक उससे पहले हम लोग बाइंडरी पर चलेंगे जिसको दू याधारी आंग के बाइंडरी इसमें हम लोग सिर्फ जीरो और वन का यूज़ करते हैं इसलि ठीक है इसमें हम लोग जीरो टू नाइन का यूज़ करते हैं जीरो टू नाइन यानि टोटल अगर जीरो से आप काउंट करेंगे नाइन जीरो वन टू त्री फोर फाइफ जिक्स सेवन एक नाइन तेन तो आपको टैन आ गया ना इसी लिए हम लोग इसको डेसिमल बोलते जीरो से स्टार्ट होता है इसलिए हम लोग जीरो टू नाइन बोलते हैं बाइंड या आपका जीरो और वन और दशमल यानि डेसिमल आपका जीरो टू नाइन और आपका अश्ट भुजा अंग यानि ओक्टल बोलते हम लोग ठीक है इसको बोलते हैं ओक्टल इंगलिश मे यह आपका होता है 0 to 7, octal 8 numbers होते हैं, 0 से starting है, इसलिए यह 7 तक है, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तक, ठीक है, 8, जो 6 दशमलव है, यानि इसको hexadecimal बोला जाता है, इसकी अगर हम लोग वो बोलते हैं, तो यह आपका आता है, 0 to 15, ठीक है, और 15 को हम लोग F बोलते हैं, देके 0 to 9 आपको मालूम है कि हम लोग जो है, किसमी यूज़ करते है, decimal में, याद हो जाएगा, इसलिए से समझ में आ जाएगा, A हो जायता है, आपका 10, 9 के बाद, 11 आपका हो जाता है, B, 12 हो जाता है, C, ऐसे ही आपका F क्या हो जाता है, 15, ठीक है, 13 आपका हो जाएगा D, 14 हो जाएगा, आ आपको अच्छी तरीखी से यह क्लेर हो जाएगा इसका राइट है साइवन हो जाएगा सी चलिए निमलिखित में कौन सा सर्च इंजन नहीं है निमलिखित में कौन सा इंजन नहीं है कि गूगल तो है आप लोग यूज करते हैं याहू भी यह बीग भी एंग क्रोम आपका लेकिन वह नाम है तो आपका Chrome बी आप्षिन रहा आपका राइट अंसर हो जाएगा कि यह Chrome आपका सर्च इंगें नहीं है देखिए एक और फॉल फॉर्म आ गया CFF यानि CSS का फॉल फॉर्म क्या है CFF का फॉल फॉर्म आपका है कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स क्या है C for कैस्केडिंग स्टाइल स्टाइल शीट्स आपको बता दे कि इसका प्लीस से क्या करना है आपको एक अलग सेपरेट आप तीन चार पेजस के आप नोट्स बना लिए जिसमें सिर्फ फॉल फॉर्म लिखिए एक्जाम से पहले आप लोग क्या क्लिए डेख लीजएगा यह सोचिएगा कि लिए आपका जोब निजलेहिए उसके लिए पर चीजशे करने अलग करने पड़ेगा मालोम हर सल बढ़ रही है आपका जो क्या में बोलते बढशे बढ़ रहे बाmek कर लें हर एक सक्षन की हर एक सब्जेक की बात कर रहें ठीक है तो उसको ध्यान में रख लिजेगा याली बात चलिए लास्ट कोशन है सिच्छक कक्षा में नहीं एक संदेश सब्दों या चित्रों में भेजता है विद्यारति वास्तों में क्या है समझाने की लिए किसी चीज़ को भेज रहा ह। शब्दों के माध्यम से चित्रों के माध्यम से पिक्टोरिय रिप्रेजेंटेशन हो सकता है या सिंबॉलिक रिप्रेजेशन बोल सकते हैं हम लोग शब्दों के ठीक है लेकिन यानि वो है चित्रों के माध्यम से किसी चीज़ को भेज रहा है किसी चीज़ को बता रहा है वो करमाल लीजिए अपने और जितने उनके साथी हैं उनको भेजने के लिए क्या करते हैं अजीब गरीब वो लो कोडिंग का यूज करते हैं अजीब गरीब ठीक है तो वो क्या करता है जो जिसको यह चीज़ मिला होता है जो संदेश मिला होता है वो उसको क्या करता है डिकोड करता है जो डिकोड करता है उसको डिकोडर कहते हैं जो इस कोड को इस कोड को इनकोड करता है मलब कोडिंग करता है जिसकी है ना बदला उसको इनकोडर बोलते हैं तो यहां पर सिच्छक क्या हो जा कूछ आ रहा हैं लेकिन वों क्या समझा रहे है उसको हमें decode करने है कि इन्होंने पिक्चर की तूप क्या बता आई सुडृेंज यानि विध्धयार्ती वन्हें सो इसस्ति कि वह चले को है अगर आहीत है यह पीछले यर की तो आ तो आप कमेंट कर दीजेगा कमेंट सक्षन में और आपको अच्छी तरीके से वाली वीडियो बना दीजाएगी ठीक इसका सेकेंड पार्ट भी आने वाला है जल्दी शाम तक यह आपको कल मिल जाए तो वीडियो में बने रही है अगर आपने पहली बाद चैनल को देख रहे ठीक है तो फिर्म आज की बीडियों में सिर्फ इतना ही धन्यवाद